उत्रपर्देश के संभल में 5 लोगों में करोना की पुष्टी होने से हड़कंप मच गया है आपको बता दे कि दिल्ली से सभी करोना पोजटिव केस आये थी संभल में एक्टिव केस की संख्या 20 हो गई है अब तक 29 लोगों में करोना की पुष्टी हो चुकी है 29 में से 8 गुनोर को तवाली शेतर की रहने वाले हैं सीमो डॉक्टर अमिता सिंग ने सभी 5 लोगों के करोना पोजटिव होने की पुष्टी की है आपको बता दे कि जनपत संभल में 5 करोना के केस सामने आने के बाद जिराप प्रशासन में हड़कंप मचा हुआ है उसके बावजू पहुंच चुका है कोरोना पोजिटिव कैसो कहा गड़ा और उसके बावजूद भी देखा जा रहा है कि हमारे शेहर चंदोशी में लोग फड़कों पर नजर आ रहे हैं क्या आप अपने इस तरह से किस तरीके से लोगों से अपील करेंगे कि इस जंग से कैसे का बाद रखिये इस वक्स कि हम घर से ना निकले गरीबों को इतना राशन पचाया जा रहा है कि हर तरीके से उनको सहूलियत मिले ताकि वो घर से ना निकले जगे जगे पुलिस वाले खड़े हुए हैं और वो रोपने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन हमारे देश के लोग और हमारे शहर के लोग मानने को तयार नहीं है वो लगातार अपने घर से निकल रहे हैं शोशल डिस्टर्जिंग का बिलकुल पालन नहीं कर रहे हैं उनको समझाना बहुत मुश्किल हो गया एक महामारी फैली हुए है जिससे हम सब मिलकर ही इस से लड़ सकते हैं लेकिन इसका उन ल पालन करना बहुत जरूरी हो गया अपने शहर को बचाने के लिए किस तरीके से हम लोग को आघाना चैंजो है शहर को बचाने के लिए तो सबसे अच्छा तरीका यह है कि उन्हें जावरूप होना है कि हम लोग उनheitки बोल रहे हैं पुलिसकर भी बोल रहे हैं सफाई करुम आज रहे हैं, उनको समझाना बहुत मिश्किल हो गया है. आज गराना एंड जोती गार्डन, आज बीटी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज.